नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक ऐसे चिमनी के बाले में बात करने जा रहा हूँ, जो हमारे आज के इंडियन कुकिंग के लिए बहुती अच्छी और बहुती सुटेवल है, ठीके ये जो मोडल में आपको जो बचाने जा रहा हूँ, ये मोडल है फेबर का चिमनी को खरिदने से पहले मैं आपको पहले एक बात बता देना चाहता हूँ, कि आज हमारे देश में दो तरह की चिमनी जादा मार्केट में चलती है, एक है बफल फिल्टर वाली, अदूसरी है फिल्टरलेस टेक्नोलोजी, तो पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये बफल फिल्टर और फिल्टरलेस टेक्नोलोजी में क्या डिफरेंट है, बफल फिल्टर होता है, ये आप देख सकते हैं, ये जो मैंने चिमनी खरिदी, ये फिल्टरलेस चिमनी है, इसमें कोई भी फिल्टर लगा हूँ नहीं है, ठीक है, और जो बफल फिल्टर होता है, ये जो को आप हमेशा अपने किचन के जब भी काम करते हैं तो 15 से 20 दिन या 25 दिन के अंदर आपको क्लीन करना पड़ता है लेकिन नियाप पर इस चिम्नी में ऐसा कुछ नहीं है इसलिए आज के समय के हसाब से मैं आपको कभी भी सज़ेश्ट नहीं करूंगा कि आप कोई भी बॉफ सर्च किया बहुत जानकारे लिए तब मैंने अपने घर के लिए यह चिम्नी को मैंने बाई किया तो इसलिए मैं आपको एक ऐसी यही सदा दूंगा कि आप यह फिल्टरलेस वाली चिम्नी ज़्यादा खरीदे जो बड़े आराम से आप जस्ट एक फिल्टर को कभी भी एक म मेना या दो मेना के बाद आराम से निकाल कर आप अपने उसे क्लिन कर सकते हैं और फिर वापस इंस्टाल कर सकते हैं यह बहुत इजी है और कोई भी से कर सकता है तो आईए मैं आपको यह जो फैवर का चिम्नी है इसे कुछ फीचर्स के बारे ही बताता हूं इसमें क्या-क् प्रोटक्ट आता है तो इसे काफी इंट्रेस्ट होता है और इसे जाननी के बहुत ही रूची रहती है कि यह कौन सा प्रोटक्ट मेरे घर माज नहीं आया है तो आप देख सकते हैं पहले मैं आपको इस फीचर्स के बारे बढ़ाता हूं यह है फेवर का हूड ओर्येंट एफल टीसी बीके सिक्स्टी यह जो ब्लैक कलर के आता है और यह पाउडर कोटेट इस पर फिनिस किया गया है इसके जो मैक्सिम एरफ्लो कैपसिटी है वो है बारासो सी एमेच का है और इसकी जो साइज है वो 59 सेंटिमीटर बाई 45 सेंटिमीटर इंटू 54 से कि अजी है और इसकी जो सबसे बड़ी खासेत है कि यह इलेक्रिस्टी बहुत ही कंजिम करता है तो आज के समय में हम लोगों के गइसी चिमनी चाहिए जो नो-डाउट हमारा इलेक्रिसी भी बहुत कंजिम करे और हमें अच्छा दे इसकी जो मोटर की वाटेश केपसिटी ह वह लगब 180 वट है, जो कि काफी कम है, और इस चिमनी को जो सबसे बढ़ी खासियत है कि इसकी साउंड काफी कम है जो मुझे काफी अच्छा लगा, क्योंकि मैंने बहुत सारी चिमनी देखी है जिसमें साउंड काफी ज़्यादा आता, लोगों को बहुत सी गायत होती है कि ख तो यह इसका बहुत ही अच्छा फीचर्स है अब मैं इस आपको चिमनी को ऑपरेट करके दिखाऊंगा और एक बात मैं आपको पता दूँ कि इसमें सारा टैस्ट पैनल है जो आप असानी से ऑपरेट कर सकते हैं और इसमें और इसमें ऑटर क्लीन फीचर्स भी है जिसे मैं आ प्राण में देखें यह हमारा चिमनी आन हो गया सांड काफी कम है तो में करो तो यह थी हो गया अब यह लाइट आउन करो इसके देखें दो एलेडी लाइट दिए गये है जो आपको पसंद आएगा खाना बनाते समय और आप देख सकते हैं इसके सांड उतनी ज्यादा नह जब एक मेने या फी चालीज दीन दो मेने आप इसपया पूछ करेंगे तो यह जो फीचर्स थि कि मैंगे इसके अंदर जो ही आप जिंड है कि अन्धर के सारे तेल को बींट प्रोग्रामिंग किया गया और वो सारा तेल बेल्ट करके यह आप देख सकते हैं यह जो यह इसने और इसे पूस करेंगे तो असानी से निकल आएगा और उसे फिर आप क्लीन करके फिर वापस यहां लगा सकते हैं यही करना है और पुछ नहीं करना है इसमें और इसके करो आपको यह मेरा वीडियो कैसा लगा इसे आप जरूर लाइक कीजिएगा और अगर बहुत पसंद आया तो हम मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर कोई क्वेस्टिन वगरा है तो जरूर कमेंट करके कमेंट बॉक्स ने बताएगा थैंक्यू बरी मैच झाल कोई झाल कोई बताएब के जुड़ देगे जरूर कोई जरूर बहुत जरूर झाल कोई था जरूर गारा है?